हेलो दोस्तों कैसे हैं आप आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे एक व्यूवर है जिन्होंने कहा है कि टैक्स जो है वो इन्वाइस में या कार्ट के अंदर प्रोडक्ट के हिसाब से अलग-अलग शो होना चाहिए मान लीजिए एक प्रोडक्ट 12% का है दूसरा 18% का है तो यहां टैक्स जो है वो टोटल शो हो रहा जो कि नहीं होना चाहिए अलग-अलग होना चाहिए बिलकुल सही बात है तो आज इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताऊंगा कि आप इसको अलग-अलग किस तरीके से कर सकते हैं तो देखिए सबसे पहले तो आप Plugins के अंदर आके जो WooCommerce है उसको Update कर लीजे WooCommerce का एक नया अपडेट आया हुआ इसको आप अपडेट कर लीजे इसको मैं अपडेट कर लेता हूँ ठीक है दोस्तों अपडेट हो गया तो आप देख सकते हैं इसमें जो है जगह पर सारे टेक्स को merge करके देखा रहा है तो अभी हम उसको कैसे सही कर सकते हैं उसको हम अलग-अलग नेम देंगे टेक्स को जो है अलग-अलग नेम देंगे कैसे जैसे दिखिए 12% पे पहले हम चलते हैं तो दिखिए यहां 12% के अंदर मैं जो टेक्स नेम करूंगा व को कर दूँगा मैं सेव इसी तरीके से मुझे 18% 28% और 5% के अंदर भी टैक्स नेम जो है वो चेंज करना है तो मैं कर देता हूं अब हम चलेंगे दुबारा से सống के अंदर यहाँ पर देखिए हमने जो शुपेंग टैक्स चूज क्लास चूज क्यों वह वो स्टेंडर्ड क sortie कि चूज क्या हूद तो हम स्टेंडर्द के उपर कलिक करेंगे और देखिए यहाँ पर भी आपको जो टैक्स नेम है वो चेंज करना है आप अपने हिसाब से कोई भी टेक्स नेम कर सकते हैं बस इस बात का ख्याल रखेगा कि जो आपका बायर है उसको सही तरीके से समझ में आ जाए कि टेक्स जो लगा हुआ है वो किस चीज लगा हुआ है तो दोस्तों यहां पर हमने अब जो टेक्स र लग अलग हो गया है अब शिपिंग का जो टेक्स है वो अठारा परसेंट बनता है 14 रुपे 40 पैसे 28 परसेंट के उपर टेक्स लगा है वो है 49 रुपे और जो अठारा परसेंट लगा है वो है 24 रुपे 30 पैसे तो इस हिसाब से आप अलग अलग टेक्स जो है वो कर सकते है इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक चीज और दिखाता हूँ इसके अंदर हम इसको proceed to check out करते हैं तो देखें यहाँ पे एक error है error क्या है कि हमने flat rate prepaid choose किया हुआ है जो कि 80 rupees है लेकिन यहाँ पे COD option आ रहा है जो कि नहीं आना चाहिए यह option हमें इस तरीके से set करना है कि जब buyer COD choose करे तभी COD enable हो वरना COD enable ना हो prepaid में prepaid आए और COD के अंदर COD आए तो इसको हम किस तरीके से set करेंगे वरना buyer यहाँ पे क्या करेगा कि flat rate prepaid choose कर लेगा और आपको COD में order place कर देगा ठीके और मज़गूरन आपको order cancel करना पड़ेगा तो देखे वापस हम आ जाते है पैनल के अंदर और यहाँ पे सबसे पहला जो काम में अब करूंगा देखिए चो कि हमने अभी WooCommerce अपडेट किया है तो उसमें अभी shipping से related भी options जो है वो अपडेट हो गए तो अभी मैं क्या करूंगा यह जो हमने पुरानी plugin add की थी .store plugins इसको मैं हटा दूँगा अभी मुझे इसकी जरूरत नहीं है तो मैं plugins के अंदर जाओंगा और इस plugin को deactivate कर दूँगा अभी इसको मैं कर दूँगा delete इसकी मुझे कोई भी अब जरूरत नहीं है अभी हम जाएंगे WooCommerce के अंदर दूबारा से settings के अंदर यहाँ पे हम जाएंगे shipping के अंदर shipping zone को edit करेंगे यहाँ पे देखे हम एक और method add करेंगे add shipping method flat rate ही add करेंगे अभी 3 ही आ रहे हैं लेकर हम यहाँ फ्लेट रेट ही add करेंगे add shipping method, अभी इसको हम करेंगे edit, flat rate की जगे पे इसको कर देंगे COD, taxable cost कितनी है, माली जिसे COD में मैं 100 रुपे लगा रहा हूँ 100 रुपे, तो देखे, automatically formula आगे, इस formula को मैं choose कर लूँगा और इसको मैं save change कर दूँगा अब हम सीधे जाएंगे payments के अंदर, यहां देखे, option है cash on delivery, इसको हम click करेंगे यहां पर जो method है, इसको हम change करेंगे तो इसको हम हटा देते हैं, और method देखे यहां पर आगे हमारा COD, पहले इस तरीके से option नहीं आता था, इसको हम add कर देंगे, और इसको कर देंगे save changes तो अब देखते हैं, चेक करके के panel जो है, वो change हुआ या नहीं हुआ तो इसको हम refresh करके देखते हैं, तो देख सकते हैं आप दोस्तों यह change हो गया, आप देखे flat rate prepaid में, जो COD को option है, वो गायब हो गया है ठीक है, अब जब मैं COD चूज करूँगा, तभी COD आएगा यह देखिए आगया cash on delivery cash on delivery, 200 रुपए charges यहां लगे हैं, और आप देख सकते हैं, यहां जो tax है, वो भी change हो गया, 36 रुपए हो गया है, 18% के साब से 36 रुपए बैठता है, अगर मैं इसको flat rate चूज करूँगा तो 14 रुपए, 40 रुपए से बैठता है इसके लावा देखिए, यहां से cash on delivery का option भी गायब हो गया तो इस तरीके से जो भी errors है, अपनी website में उसको सही कर लिजे, और जो tax visibility है उसको भी आप इस तरीके से सही कर सकते हैं और improve कर सकते हैं धोब दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो like करिए, share करिए subscribe करिए, इसके लावा अगर आपका कोई भी सवाल हो, तो आप हमारा group join कर सकते हैं, गुरूप का link में वीडियो के description में provide करा दूँगा, thank you